Hello friends, welcome to Ayur Deep channel. आज हम आपके लिए बहुत ही आसानी से मिल जाने वाला पौधा लेकर आए हैं, जो हर घर में लगा होता है, बहुत आसानी से मिल जाता है। इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी है, खाने पीने की चीज़ें बनाने में काम आता है, जैसे सांभर में, इडली के ऊपर से डेकोरेशन करने में। आप समझ ही गए होंगे जी मैं करी पत्ते की बात कर रही हूँ। ये देखिए पास से दिखा देती हूँ। हर घर में बहुत आसानी से मिल जाता है, बहुत आसानी से मिलने वाला पौधा है। आज मैं आपको इसके कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिनल और बहुत इंस्टेंट यूजेस बताऊंगी जो कि बहुत कारगर हैं। जैसे कि अगर कभी किसी को वॉमिटिंग हो रही हो तो घर में नी, मी, मीठा नींबू पानी आप बना सकते हैं। उसके आप 15-20 एम एल वो ले लो, उसमें 10 पत्तों का इनका रस डाल दो, यानी कि दो आपको 10 एम एल रस आराम से बन जाएगा वो वो आप दो चम्मच उसमें डाल सकते हैं मीठे नींबू पानी में और आराम से दे सकते हैं किसी को। जो वॉमिटिंग है, नाउजिया है, जी मचलाना है, तो एकदम से कम हो जाता है। और जिन पेशेंट्स में डायबिटीज़ की टेंडेंसी है, यानी कि हेरिडिटी कॉज है उनमें कि फैमिली में चलती आ रही है डायबिटीज़, उन लोगों में अभी लाइक डायबिटीज़ मैनिफेस्ट नहीं हुई है, क्लिनिकली सामने नहीं आई है, पर प्रिवेंशन के लिए वो बड़े वाले ये पत्ते हैं ना, दस पत्ते, जो छोटा पत्ता नहीं बड़े वाले, ऐसे दस पत्ते रोज़ सुबह लेते हैं अगर तीन महीने के लिए लगातार, तो बहुत अच्छा है उनके लिए कि चांसेस कम हो जाते हैं कि हेरिडिटी की वजह से जो डायबिटीज़ की अकरेंस उनमें हो सकती है उसके चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। और वेट लॉस में भी बहुत मदद करता है करी पत्ता। बाकी मैं आपको बचा बताना चाहूँगी कि ये बालों के लिए बहुत अच्छा है, यानी अगर इसका आप 10-12 पत्ते लेते हैं, उनको स्क्वीज़ करके जूस बना लेते हैं खरल में पानी के साथ, और दो चम्मच जूस, लगभग 10 एम एल जूस हम लस्सी के साथ लेते हैं ना, तो बालों की जो रूट्स की नेचुरल पिगमेंट है उसको रिस्टोर करता है, और जो समय से पहले बाल सफ़ेद हो जाते हैं उसके लिए बहुत बहुत कारगर है ये, अगर कुछ देर लगातार किया जाए। और वैसे एक और भी इसका उपाय है कि अगर कुछ पत्ते आप 10 से 15 पत्ते इसके ले लो और नारियल के तेल में जितना आपने हेयर ऑयल की तरह अप्लाई करना है उसमें इसको पका लो जब तक कि पत्ते एकदम काले ना हो जाएं, और वो वाला तेल इस्तेमाल करते हैं, बालों पे लगाते हैं, तब भी बाल बहुत काले रहते हैं, अच्छी शाइन उनमें आ जाती है। और एक इसका यूज़ मैं आपको ये बताऊंगी कि ये आपके लिए अगर कभी इंसेक्ट बाइट हो जाती है या मान लीजिए कोई मधुमक्खी ने काट लिया, कोई चीज़ है, घर पे कोई ऑइंटमेंट अवेलेबल नहीं है, उस टाइम करी पत्ते का जो फल होता है ना, वैसे हरा होता है, थोड़ा पक जाए तो पर्पलिश हो जाता है, वो अगर रगड़ लिया जाए, उसको थोड़ा सा खोल के फल को रगड़ लिया जाए उस स्थान पर इंसेक्ट बाइट वाले पे, तो एकदम से आराम आ जाता है। बहुत अच्छा काम करता है, एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। और इसके पत्तों का जूस मैं आपको एक और चीज़ बताऊंगी, अगर हम आ, दस बारह पत्ते लेके उनको ऐसे घोट के ना खरल में और इनका जूस निकाल के आँखों में डालते हैं, तब भी बहुत अच्छा है। आई आँखों के लेंस के लिए बहुत अच्छा है, कैटरेक्ट को प्रिवेंट करता है और बहुत ही शांति देता है आँखों के लिए, बहुत अच्छा जूस है इसका भी। देखिए आपको मैंने बालों के लिए, आँखों के लिए बता दिया, वॉमिटिंग स्टॉप करने के लिए बता दिया। इस तरह कड़ी पत्ते को आप खाने में तो यूज़ करते हैं, पर आज मैंने आपको इनके इंस्टेंट मेडिसिनल यूज़ भी बता दिए हैं। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ आप इसे शेयर करेंगे। धन्यवाद।